दोस्तों के साथ शराब के नशे में रमाकांत की महफिल बहुत ज़ोर शोर से चल रही थी। थोड़ी ही देर बाद सुनील को हॉल में दाखिल होती क्यारा सोबती दिखाई दी। उसने रमाकांत को कोहनी मारी और दरवाजे की तरफ इशारा किया। उसे बोला, ऑफिस में वेट करें, तुम हिलो यहाँ से। ओए, कहना मानना, जा जा माँ सदके। जाहिर था कि रमाकांत का अपनी महफिल बर्खास्त करने का फ़िलहाल कोई इरादा नहीं था। सुनील उठा और दरवाजे की तरफ बढ़ा। उसे करीब आता देखकर क्यारा ठिठकी। उसके करीब पहुंचकर सुनील ने उसकी बाँह थामी और खामोशी से उसे ऑफिस की तरफ ले चला, जो हॉल के बाहर रिसेप्शन के पहलू में था। ऑफिस में उसने रमाकांत के ऑफिस चेयर कब्जाई और क्यारा को अपने सामने एक विजिटर्स चेयर पर बैठने का इशारा किया। सुनील को सूरत से वो बहुत परेशान लगी। कुर्सी पर भी वो बेचैनी से पहलू बदलती बैठी। क्या बात है, खैरियत तो है? हाँ, क्या क्या ओ हाँ हाँ सभी है। मुलाकात हुई, बात हुई? उसने कठिन भाव से इनकार में सर हिलाया। किस बात से इनकार कर रही हो, मुलाकात से या बात से या फिर दोनों से? वो, वो बात से। मुलाकात हुई? एक मिनट से भी कम, समझो सूरत दोबारा देखी बस। फिर तुम्हारे होश इतने क्यों उड़े हुए हैं? होश? नहीं नहीं तो। हाँ है तो ऐसा ही, शायद भाग कौड़ से। अफरा तफरी से परेशान हो? नहीं, हाँ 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 यही बात है, यही बात है। अच्छा, होता है ऐसा भी, थोड़ा दम ले लो फिर बात करते हैं। उसने सहमति में सर हिलाया और सब प्रयास नॉर्मल होने की कोशिश करने लगी। सुनील ने अपना सिगरेट का पैकेट निकाला और एक सुलगा लिया। कुछ पियोगी? क्या? नहीं नहीं, thank you. तुम नौ बजे यहाँ से गई थी, साढ़े दस बजे लौटी हो। तुम्हारी मुलाकात तीस सेकंड की हुई बताती हो। रात के इस घड़ी को यहाँ से कूपर रोड के रूट पर ट्रैफिक का रश भी नहीं होता। इतनी देर कैसे लगी आने में? देर क्यों लगी? हाँ, यही पूछा मैंने। वो वो क्या है, मैं उसे रूबरू पाकर बौखला गई थी और और आइंदा मुलाकात के प्रॉस्पेक्ट्स ने मुझे नर्वस कर दिया था। मैं नॉर्मल होने के लिए होटल के करीब के एक पार्क में जा बैठी थी। इतनी रात को? हाँ। कितना अरसा बैठी? यही कोई कोई पच्चीस मिनट, बीस पच्चीस। पक्की बात? भाई घड़ी तो नहीं देखी थी ना, अंदाज़ा नहीं बोल रही हूँ। फिर यहाँ आई। हाँ। ये थी तुम्हारी लेट होने की वजह? हाँ। नॉर्मल हुई या नहीं? क्या? तुम तो अभी भी पशेमान हो। नहीं नहीं, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। That's good news. तो बताओ क्या हुआ होटल में? वो वो क्या है कि उसका जो कमरा मुझे बताया गया था ना, वो होटल की पाँचवीं मंजिल पर था, नंबर पाँच सौ छः। लॉबी में बिना रुके लिफ्ट के ज़रिए मैं सीधे पाँचवीं मंजिल पर पहुंची थी। किसी ने टोका नहीं ना, ध्यान तक नहीं दिया मेरी तरफ। तब लॉबी में काफ़ी हलचल थी, शायद इसलिए।
या शायद तुम्हें रेजिडेंट समझाओ? हाँ, हो सकता है। तब का टाइम का कोई अंदाज़ा? हाँ, तब साढ़े नौ बजे थे। ये अंदाज़ा तो नहीं हुआ, ये तो एग्जैक्ट टाइम हुआ। इत्तेफाक से तब मेरी अपनी कलाई घड़ी पर निगाह पड़ गई थी। आगे वो पाँचवीं मंजिल पर जाकर मैंने रूम नंबर 506 की कॉल बेल बजाई तो उसने दरवाज़ा खोला। मुझे सामना खड़ा पाकर वो साफ हड़बड़ाया, फिर जल्दी ही संभल गया और नाराज़गी जताने लगा कि मैं फिर आ गई थी। पुरजोर लहजे से दोहराने लगा कि वो वो शख्स नहीं था जो मैं उसे समझ रही थी। मैंने भी ज़िद की कि वो वही था। नाम और थोड़ी बहुत शक्ल बदल लेने से हकीकत नहीं बदल जाती थी। मुझे यकीनी तौर पर मालूम था कि वो वही शख्स था जिसने मुझे अपना नाम आदित्य खन्ना बताया था और मेरे से उन्नीस लाख रुपए ठगे थे। तत्काल उसके मिजाज में तब्दीली आई और वो मुझे धीरे बोलने को कहने लगा, क्यों मिस्टर सुनील कमरे में उसके साथ कोई और था? कौन? कोई कोई लड़की थी। मैंने एक बार उसके कंधे पर से भीतर झांका था। मुझे वो सोफ़ा चेयर पर उसकी मौजूदगी का एहसास हुआ। सोफ़ा चेयर के दरवाजे की तरफ पीठ थी और पीठ के ऊपरी सिरे पर से मुझे भूरे जनाना बाल दिखाई दिए थे और सोफ़े के पहलू से एक ऊंची एड़ी का सैंडल वाला पाँव दिखाई दिया था। फिर फिर उसने खुद कबूल किया कि भीतर वो अकेला नहीं था, लेकिन ये नहीं बताया कि साथ में कोई लड़की थी। वो बहुत ही पोलाइट स्वर में बोला कि अपनी प्रेजेंट कंपनी से फारिग होकर वो मेरे से बात कर सकता था और निर्विवाद रूप से स्थापित कर सकता था कि उसके बारे में मेरे को मुगालता लगा था। उसने मुझसे रिक्वेस्ट की कि मैं नीचे लॉबी में जाकर वेट करूं। अपने मेहमान से फारिग होते ही जहां फ़ोन करके वो मुझे बुला सकता था। मैंने वेट करना कबूल कर लिया, लेकिन दबी ज़बान में साथ ही उसे ये भी जता दिया कि मुझे मालूम है कि अंदर कोई नौजवान लड़की थी और ज़रूर वो उसका नया शिकार थी। मैंने कहा कि अगर उसने मुलाकात के मामले में मुझे कोई गोली देने की कोशिश की तो मैं सारे शहर में उसके फरेबी किरदार का ढोल पीट दूंगी, जो कि इस लड़की को भी सुनाई दिए बिना नहीं रहेगा, जो कि इस घड़ी तुम्हारे साथ थी। ब्लफ था था, लेकिन वो चला उस पर बराबर। उसकी सूरत से साफ झलका कि उसे लग रहा था कि मैं उसका खेल बिगाड़ सकती थी। वेरी गुड, साफ झलका तो इससे तो ये स्थापित हुआ कि तुमने उसे सही पकड़ा था। ये वही शख्स था जिसने तुम्हें ठगा था और अब वो तुम्हारे जैसे एक नए प्रॉस्पेक्ट को कल्टीवेट कर रहा था। वो लाख मुकरता, मैं ये कबूल नहीं करने वाली थी कि वो मेरा वाला कॉनमैन नहीं था। खैर, फिर फिर क्या किया तुमने? लॉबी में वेट करना कबूल किया। उसने मेरे मुंह पर दरवाज़ा बंद कर दिया, लेकिन मैं वहाँ से टली नहीं। अच्छा, गलियारे में एक तरफ के कोने के करीब कैक्टस का एक डेकोरेटिव पौधा था जो कि इतना ऊंचा था कि मेरे कंधों तक आता था। मैंने जाकर उसकी ओट ले ली और उसके कमरे में से उसके कथित मेहमान के निकलने का इंतज़ार करने लगी। वजह दो थी। एक तो यूं ये कंफर्म हो जाता कि रात की उस घड़ी उसके साथ वाकई कोई खूबसूरत नौजवान उसके नए शिकार का दर्जा रखने वाली लड़की थी। दूसरे, मैं उसकी तस्वीर खींचना चाहती थी।
फासले से। गलियारे के कोने से? फासला ज़्यादा था, लेकिन बहुत ज़्यादा भी नहीं था। फिर मेरे पास आईफोन है, जिसे मैं जूम पर लगाकर फ़ोटो खींचती तो उसमें वो आ ही जाता। फिर फ़ोटो खींची? नहीं। क्यों? एक वेटर की सूरत में बाधा आ गई। वो शक की निगाहों से मुझे देखने लगा। मैं जानती थी कि बजाते खुद तो उसकी मेरे से कोई सवाल करने की मजाल नहीं हो सकती थी, लेकिन वो सिक्योरिटी स्टाफ को मेरी बाबत बोल सकता था, जो मेरे लिए दिक्कत की बात होती। तब मैंने ये ज़ाहिर किया कि मैं गलत फ्लोर पर पहुंच गई थी। मैंने उसी से पूछा कि मैं कौन से फ्लोर पर थी। वो बोला पाँचवें पर। तो मैंने उसे सुनाकर कहा कि अरे मुझे तो छठे पर उतरना था, और सामने फिर लिफ्ट पर सवार हो गई। मैंने छठी मंजिल का बटन दबाया ताकि वेटर आश्वस्त हो जाता कि मुझे असल में छठी मंजिल पर जाना था। फिर मैं छठी मंजिल पर लिफ्ट से निकली और सीढ़ियों से वापस आई। मैं जानती थी कि वेटर पाँचवीं मंजिल पर बहुत देर तक रुकने वाला नहीं था, इसलिए एक रीज़नेबल टाइम तक मैंने इंतज़ार किया। फिर दबे पाँव एक मंजिल नीचे सीढ़ियाँ उतरी। ओट से मैंने गलियारा झाँका तो खाली पाया, वेटर वहाँ नहीं था। लेकिन तभी 506 का दरवाज़ा खुला। एक लड़की ने यूं ही बाहर कदम रखा और उसकी पीठ मेरी तरफ थी। जमूरा उसके साथ बाहर नहीं निकला? बाहर तो निकला ही नहीं। मुझे ऐसा एहसास हुआ कि वो दरवाजे तक भी उसके साथ नहीं आया था, क्योंकि लड़की तो कमरे से बाहर निकलती ही एड़ियाँ ठकठकाती गलियारे में लिफ्ट की ओर बढ़ चली, जो कि सीढ़ियों से विपरीत दिशा में थी। अपने पीछे वो कमरे का दरवाज़ा बंद करती गई। दरवाज़ा बंद हो गया था, इसलिए मैंने हिम्मत की और दबे पाँव लिफ्ट की तरफ दौड़ चली। मेरा इरादा लिफ्ट में उसके साथ ट्रैवल करने का था, ताकि मैं अच्छी तरह से उसकी सूरत देख पाती। लेकिन मेरे लिफ्ट तक पहुंच पाने से पहले ही लिफ्ट का दरवाज़ा बंद हो गया और वो नीचे चली गई। मैंने दूसरी लिफ्ट का बटन दबाया। उसके फिफ्थ फ्लोर पर पहुंचने में कदरन वक्त लगा, क्योंकि रास्ते में वो सेकंड और फोर्थ फ्लोर पर रुकी। आखिर जब मैं लॉबी में पहुंची तो वो लड़की मुझे कहीं दिखाई नहीं दी। बहरहाल तुम उसकी सूरत नहीं देख पाई? हाँ। केवल उसकी ड्रेस देखी। हाँ। कैसी थी? बहुत मॉडर्न थी। घुटनों से नीचे तक आने वाली टाइट जीन्स पहनी थी, साथ में मॉडर्न स्कीवी पहनी थी जिसका निचला सिरा जीन्स तक नहीं पहुंचता था। जीन्स लो राइज थी और स्कीवी क्या थी, छोटा सा ब्लाउज़ था। स्कीवी और जीन्स के बीच में कम से कम आठ इंच स्किन नुमाया थी। मिस्टर सुनील, इस वजह से फासले से भी मैंने उसकी कमर पर पीठ की तरफ एक बर्थ मार्क देखा था, जो श्रीलंका के नक्शे की शक्ल का था। क्या कहने, निगाह तीखी है तुम्हारी। वक्त पर हो गई थी। मैं उसकी सूरत देखने पर जो आमादा थी। और क्या देखा था? और बाल देखे थे जो कि फुट्टे से खींची लकीरों की तरह सीधे थे और भूरी रंगत के थे। बाल कंधों से नीचे तक आते थे, इसलिए मैं नहीं देख पाई थी कि कानों में या गले में कुछ पहना था या नहीं।
हाथ, किसी हाथ में कुछ दिखा? मुझे हाथ दिखाई नहीं दिए। कमाल है, कमर पर का सीलों का नक्शे जैसा बर्थमार्क तुम्हें दिखाई दे गया, लेकिन हाथ नहीं दिखाई दिए। अब था तो ऐसा ही। और और क्या देखा? कद का कोई अंदाज़ा? नहीं, हाई हील्स देखी। कद तो अच्छा खासा लग रहा था, लेकिन उसकी वजह एक्स्ट्रा हाई हील्स भी हो सकती थी। अच्छा, हाई हील्स को माइनस करके कोई अंदाज़ा बता सकती हो? पाँच फुट दो इंच, यानी हील्स के साथ वो साढ़े पाँच फुट के पेटे में थी। साढ़े पाँच नहीं तो पाँच फुट पाँच इंच तो इससे तो कम नहीं थी। फिर तुमने क्या किया? मैं मैं लॉबी में आकर बेचैनी से चहलकदमी करने लगी और उसके फ़ोन का इंतज़ार करने लगी। फ़ोन कहाँ आता? लॉबी के हाउस फ़ोन पर? नहीं, मेरे ख्याल से रिसेप्शन पर। फिर वो लोग मुझे पेज करवाते और फ़ोन पर बुलवाते। तुम्हारे मोबाइल पर नहीं? उसने उस बात पर विचार किया। आ सकता था। उसने अपने नंबर से किनारा किया था, मेरा तो तब्दील नहीं हुआ था। फिर फ़ोन आया? नहीं आया। फिर क्या किया? एक रीज़नेबल टाइम तक फ़ोन आने का इंतज़ार किया, फिर हाउस टेलीफोन से मैंने उसका फ़ोन खड़खड़ाया। तुमको नंबर मालूम था? मिस्टर सुनील, बड़े होटल्स में रूम नंबर ही फ़ोन नंबर होते हैं। गुले गुलजार दुखद रेजर्स से भेजा कदरन हिला हुआ है, इसलिए अफसोस है कि तुम्हारी इतनी मामूली बात जहन से उतर गई। हाँ तो होता है। फिर तुमने क्या किया? मैं फिर पांचवी मंजिल पर गई। मैंने जाकर उसकी कॉल बेल बजाई। कोई जवाब ना मिला तो दरवाजे पर दस्तक दी, लेकिन फिर भी कोई जवाब नहीं मिला। यानी मेहमान को रुखसत करने के बाद वो जनाब खुद भी रुखसत हो गए शायद। और क्या टाइम हुआ था तब? मैंने घड़ी नहीं देखी, लेकिन मेरा अंदाज़ा है कि शायद पौने दस के करीब। पौने दस नहीं तो बड़ी हद है तो पाँच मिनट ऊपर। हम्म। और इतनी रात गए अकेला होटल से बाहर जाता तो कहाँ जाता? जाता तो लॉबी से गुजर के जाता और तुम्हें दिखाई देता। बाहर में देखा था? मुझे तो ख्याल तक नहीं आया। किसी रेस्टोरेंट में? नहीं। ब्राइट आइज, अब ये बताओ कि जो किस्सा तुमने मुझे सुनाया उसमें ऐसी हैरान परेशान करने वाली कौन सी बात थी कि नॉर्मल होने के लिए होटल से निकलकर तुम करीबी पार्क में जा बैठी? उसने जवाब नहीं दिया। जवाब की जगह बेचैनी से पहलू बदला। शायद मुलाकात ना हो पाने की वजह से तुम्हारा मन खराब था। उसने उस प्रस्ताव का आसरा चाहने के अंदाज में हामी भरी। तुम्हारी कंसिडर्ड ओपिनियन क्या है? क्वालिफाइड राय क्या है? वो भीतर था और जवाब नहीं दे रहा था या वो कहीं चला गया था?
मेरी राय में वो भीतर था और जवाब नहीं दे रहा था। हम्म, यूँ तुम्हारे से मुलाकात को वो कब तक टाल सकता था? शायद शायद उसका इरादा चेकआउट का जाने का हो। अपने कॉन्मैनशिप के नए प्रोजेक्ट को मझधार में छोड़कर? मैं स्टारलाइट होटल से चेकआउट कर जाने की बात कर रही थी, जहां उसकी मौजूदगी के इत्तेफाक से मुझे खबर लग गई थी। वो इसी शहर में किसी और होटल में चेकिंग कर लेता तो मुझे क्या खबर लगती? बात तो ठीक है तुम्हारी। वक्ती खामोशी छा गई। उसी दौरान सुनील ने सिगरेट को ऐश ट्रे में झोंका और विचारपूर्ण मुद्रा बनाए उंगलियों के पोरों से मेज़ पर खामोश दस्तक देता रहा। मेरे ख्याल से, आखिर सुनील बोला, इमीडिएट चेकआउट की कोशिश वो नहीं करेगा, क्योंकि उसे तुम्हारी लॉबी में मौजूदगी का या होटल से बाहर कहीं मौजूदगी का अंदेशा होगा। वो ऐसा कोई कदम उठाएगा तो ये सुनिश्चित कर लेने के बाद ही उठाएगा कि होटल पर तुम्हारी या किसी दूसरे की नज़र नहीं है। इस लिहाज से अगर मैं फ़ौरन होटल पहुंचूं तो मेरी उससे मुलाकात हो सकती है। आप आप उससे मुलाकात करोगे? क्यों, कोई हर्ज? नहीं, उसने तब भी यही जाहिर किया था कि भीतर कोई नहीं था तो मेरे साथ शायद ऐसा ना करे, मेल वॉइस सुनकर शायद ना करे। आप क्या बात करेंगे उससे? वही जो मुलाकात होती तो तुम करती। या ऐसा करो ना, तुम साथ चलो। मर्दाना आवाज़ के धोखे में दरवाज़ा खोल देगा तो दोनों उसके गले पड़ेंगे। मैं मेरा फिर से जाना शायद ठीक नहीं होगा। क्यों? उसे भनक भी लग गई कि मैं साथ थी तो शायद खेल बिगड़ जाएगा। कैसे भनक लग जाएगी? आ, कैसे भी। हम्म एंजल फेस, बात तो ठीक है तुम्हारी। ठीक है, मैं अकेला ही जाता हूँ और तब तक मेरे लौटने का तुम यहाँ पर इंतज़ार कर सकती हो। किस लिए? शायद कोई बात तुम्हें बताने लायक निकल आए। ऐसी बात सुबह होने का इंतज़ार नहीं कर सकती? कर तो सकती है। तो फिर मैं घर जाती हूँ, सुबह आपसे कांटेक्ट करूँगी। ठीक है, लेकिन कोई ख़ास बात हुई तो मैं फ़ोन करूँगा, इसलिए जाते ही मत सो जाना। इतनी जल्दी नींद नहीं आने वाली मुझे, और आ भी गई तो फ़ोन की घंटी सुनकर यकीनन जाग जाऊँगी। ठीक है, गेट अलोंग। उसने सुनील का औपचारिक अभिवादन किया और वहाँ से रुखसत हो गई। सुनील हॉल में पहुँचा। रमाकांत की महफिल अभी भी जारी थी। रमाकांत, जरा इधर आकर मेरी बात सुनो। अरे यार, इतनी रौनक लगी है, इतना मज़ा आ रहा है। तू जा रहा है तो जा ना, जहाँ तुझे जाना है, मुझे क्यों घसीट रहा है? नाजुक मामला है, साथी की जरूरत पड़ सकती है, मेरे साथ चलो। तो जॉरी को ले जा। ठीक है, कार की क्या कहते हो? सारी खड़ी है, जड्डी मर्जी ले जा। काका बल्ली गोली किद्दी ते गहने किद्दे, बोलेनो ले जा, स्विफ्टनो ले जा, जो ले जाना सो ले जा। चाबी ऑफिस में साइड रैक पर। सुनील वहाँ से रुखसत हुआ। पीछे रमाकांत अपने पुराने मुकाम पर पहुँचा और फिर वही बातें शुरू कर दी। ओए जेंटलमैनो, हल्की लकीरें देखकर नहीं बताया जा सकता कि खेत जोतने में कितने बैल लगे थे।
सुनील और जौहरी कूपर रोड और आगे स्टार लाइट रेजिडेंसी पहुँचे। तब साढ़े ग्यारह बजने को थे, लेकिन लॉबी की हलचल बनी हुई थी। रास्ते में सुनील जौहरी को मोटे तौर पर समझा चुका था कि क्या माजरा था। मेरे मन में अभी एक ख्याल आया है, सुनील बोला। जौहरी ने प्रश्न सूचक आंखों से उसकी ओर देखा। हमारा निशाना पाँचवीं मंजिल का कमरा नंबर पाँच सौ छः है। मैं चाहता हूँ कि हमें मालूम हो कि उस फ्लोर पर कमरों की बुकिंग कैसी है। तेरे को इन कामों का कोई तजुर्बा है? मालूम कर सकता है? जौहरी ने सहमति में सर हिलाया। आप यहीं रुकिए। ठीक है। जौहरी रिसेप्शन पर गया। पीछे सुनील सिगरेट के कश लगाता इंतज़ार करने लगा। पाँच मिनट बाद जौहरी वापस आया। उस फ्लोर पर बारह कमरे हैं, उनमें से सिर्फ एक पाँच सौ छः गेस्ट के हवाले हैं। बहुत जल्दी जाना, कैसे किया? मुंबई की बड़ी फूफा वाली कंपनी का नाम लिया, बोला कि चेयरमैन के लिए एक रूम बुक कराना था जो ज़्यादा हाइट पर ना हो और रोड ट्रैफिक से कदरन ऊपर भी हो। फिर पाँचवीं मंजिल पर की अवेलेबिलिटी के बारे में पूछा तो बात मालूम हुई जो मैंने आपको अभी बताई। चेयरमैन की बुकिंग के बारे में क्या बोला तू? यही कि चेयरमैन की फिफ्थ फ्लोर की बाबत ओके लेनी थी जो कि कल हासिल होगी। बढ़िया, अब तू यहाँ रुक, मैं ऊपर जाता हूँ और किसी तरह की गड़बड़ी का अंदेशा हो तो मोबाइल के ज़रिए मुझे खबरदार करना। आप जी कैसी गड़बड़ी की उम्मीद करते हैं? देख, उम्मीद तो नहीं करता, लेकिन अब क्या पता लगता है, आखिर किसी तक जबरन उसकी मर्जी के खिलाफ पहुंच बनानी है ना। तो फिर मुझे किसी हेल्प की ज़रूरत होगी तो फ़ोन करूँगा ना। अच्छा ठीक है। सुनील ने सिगरेट को फेंक दिया और लिफ्ट पर सवार होकर पाँचवीं मंजिल पर पहुंचा। गलियारे में उस घड़ी मुकम्मल सन्नाटा था। जब एक ही कमरा ऑक्यूपाइड था तो वस्तुतः वहाँ किसी भी घड़ी सन्नाटा ही अपेक्षित था। वो पाँच सौ छः के दरवाजे पर पहुंचा। उसने कुछ क्षण कान लगाकर कोई आहट लेने की कोशिश की, फिर कॉल बेल का बटन दबाया। कोई प्रतिक्रिया सामने नहीं आई। उसने फिर घंटी बजाई। जवाब नदारद। वो दरवाजे पर दस्तक देने लगा तो ठिठका। पल्ला चौखट के साथ लगा हुआ नहीं था। उसने एक उंगली दरवाजे के साथ लगाई और दबाव डाला। पल्ला चौखट से परे सरकने लगा। जब दरवाज़ा इतना खुल गया कि वो भीतर झाँक पाता तो उसने उंगली हटा ली। उसने भीतर निगाह दौड़ाई तो पाया कि भीतर रोशनी थी, लेकिन मुकम्मल सन्नाटा था। मिस्टर खुराना, उसने आवाज़ लगाई। कोई जवाब न मिला। हेलो, एनीबडी is home? सन्नाटा। उसने दरवाजे को और धकेला और भीतर कदम डाला। धीरे से अपने पीछे उसने दरवाज़ा भिड़काया और अनजाने सस्पेंस के हवाले आगे बढ़ा। बाथरूम और वार्डरोब के बीच की राहदारी पार करके वो कमरे में पहुंचा तो उसे ड्राइंग रूम की तरह सुसज्जित पाया। पीछे एक दरवाज़ा था जो कि बंद था। अब जाहिर था कि वो एक स्वीट में खड़ा था जिसके बेडरूम का दरवाज़ा बंद था। उसने आगे कदम बढ़ाया तो तत्काल थमक कर खड़ा हो गया।
थ्री सीटर सोफे और सेंटर टेबल के बीच में एक निश्चेष्ट मानव शरीर पीठ के बल पड़ा था, जिस्म पर वो ब्राउन पतलून और ट्वीड की मैचिंग जैकेट पहने था। जैकेट की तीन जैकेट की जेब तीन चौथाई बंद थी और बाकी के नीचे से सफ़ेद कमीज़ और लाल नेकटाई झलक रही थी। उसकी आंखें पथराई हुई थीं और छाती में मूठ तक का चाकू धंसा हुआ था। सेंटर टेबल पर एक पीतल का भारी फूलदान पड़ा था, जो लगता था कि वहाँ से लुढ़क कर कारपेट पर गिरा था और बाद में वहाँ से उठाकर वापस मेज़ पर रखा गया था। ये बातें उन एक दो फूलों से जाहिर होती थी जो मेज़ पर और लाश के पहलू में अव्यवस्थित से पड़े थे। लाश से थोड़ा परे कार कारपेट पर एक बटुआ लुटका पड़ा था, जिसके दोनों पल्लू खुले हुए थे। भीतर से पर्स के गिरने से बाहर से रखाए नोट साफ झाँक रहे थे। उसने और करीब जाकर झुककर लाश का मुआयना किया तो पाया कि चाकू का हैंडल नक्काशीदार था, जिससे जाहिर होता था कि चाकू कोई मामूली चाकू नहीं था। सावधानी से उसने लाश के माथे को छुआ तो उसे कदरन गर्म पाया, लिहाजा उसे मरे हुए डेढ़ एक घंटे से ज़्यादा नहीं हुआ था और वो यकीनी तौर पर आदित्य खन्ना और अंशुल खुराना ही था। रमाकांत ने आदित्य खुराना की तस्वीर का जो दाढ़ी मूछ विहीन प्रिंट आउट बनवाया था, वो मकतूल की शक्ल से हूबहू मिलता था। उसने अपने मोबाइल के कैमरे से विभिन्न एंगल से लाश की तीन चार तस्वीरें खींची। फिर सेंटर टेबल के एक पाए के करीब उसे एक नग जड़ी अंगूठी दिखाई दी, जो साइज़ और डिज़ाइन दोनों में जनाना जान पड़ती थी। उसने अंगूठी की भी करीब से तस्वीर खींची। एक सोफ़ा चेयर के पहलू में कारपेट पर एक लिपस्टिक टूट पड़ी थी। उसे रुमाल के ज़रिए उठाकर उसका ढक्कन खींचा तो पाया कि वो लॉरियल के क्रिम्सन ब्रांड की थी। उसने ढक्कन वापस लगाकर उसे यथास्थान डाल दिया। उसने लाश की जेबें टटोलने की सोची, फिर इरादा छोड़ दिया। लाश को हिलाए डुलाए बगैर वो काम मुमकिन नहीं था और ऐसा करना मुनासिब नहीं होता। वो सीधा हुआ। उसकी निगाह पैनी होते हुए सारे कमरे में घूमी। सोफे के बाजू में एक साइड टेबल थी, जिस पर एक ट्रे में ड्रिंक्स के दो फैंसी गिलास और पीनट्स का कटोरा रखा था। उसने झुक कर एक गिलास को सूंघा तो स्कॉच की साफ गंध उसके नथुनों से टकराई। ट्रे में या आसपास कहीं स्कॉच विस्की की बोतल नहीं दिखाई दे रही थी, जिससे जाहिर होता था कि ड्रिंक्स रूम सर्विस के ऑर्डर से आई थी। दोनों गिलासों में किसी के रिम पर लिपस्टिक का दाग नहीं था, यानी ड्रिंक्स में शरीर यानी ड्रिंक्स में शरीक वो भूरे बालों वाली लड़की और बर्थ मार्क वाली लड़की नहीं थी जिसका क्यारा ने जिक्र किया था। जमा वो ट्रे वहाँ शाम से पड़ी हो सकती थी, उससे भी पहले की पड़ी हो सकती थी। बहरहाल वो ट्रे वहाँ किसी नॉन विजिटर की हाजिरी लगती थी।
लेकिन उसने वहाँ विजिट की थी, कहना मुहाल था। वो बीच के दरवाजे पर पहुँचा। उसको धकेल कर उसने आगे बेडरूम में कदम रखा। वहाँ भी उसकी निगाह चारों तरफ फिरी। कमरे के पृष्ठ भाग की पूरी दीवार पर एक ढका हुआ भारी पर्दा था, जिसके पीछे विशाल गिलास विंडो होने की संभावना थी, लेकिन भारी पर्दे की वजह से वो दिखाई नहीं दे रही थी। उसने आगे बढ़कर पर्दा सरकाया तो पाया कि प्रत्याशित ग्लास विंडो के बाजू में एक दरवाज़ा भी था जो बाहर बालकनी में खुलता था। उसे नोट किया कि उसको बंद करने के लिए उसके ऊपर के सिरे पर एक पीतल की चटकनी थी जो चढ़ी हुई नहीं थी। उसने दरवाजे को हौले से धक्का देकर बाहर झाँका तो पाया वहाँ दो बेंत की कुर्सियाँ और एक ग्लास टॉप वाली बेंत की ही गोल मेज पड़ी थी। बालकनी के बाएं बाजू के करीब से फायर एस्केप की सीढ़ियाँ गुजर रही थी। उसे दरवाज़ा पूर्ववत बंद कर दिया और पर्दे को यथास्थान व्यवस्थित कर दिया। वो वापस घूमा तो डबल बेड की उधर की साइड टेबल पर टेबल लैंप के करीब उसे एक मोबाइल पड़ा दिखाई दिया जो कि चार्ज पर लगा हुआ था। उस लिहाज से वो उस स्वीट के ऑक्यूपेंट का ही हो सकता था। करीब जाकर उसके पहले जैसे सावधानी बरतते रुमाल के ज़रिए मोबाइल को उठाया, उसकी स्क्रीन पर निगाह डाली। मोबाइल हंड्रेड परसेंट चार्ज हो चुका था और इसलिए फिर भी चार्ज पर लगा हुआ था क्योंकि उसका मालिक अब इस दुनिया में नहीं था। उसने पहले फ़ोन दबाया और फिर रीसेट्स दबाया। कोई रीसेंट कॉल उस पर दर्ज नहीं था। उसने फेवरेट्स दबाया तो पाया कि उस पर पांच नाम दर्ज थे। एक नाम मर्दाना था और चार जनाना थे। मर्दाना नाम प्रहलाद राज प्रहलाद राज का था और जनाना नाम तोरल, काव्या, देवीना और क्यारा थे। पहले और आखिरी नाम के साथ मटर के दाने के व्यास जितनी आइकन तस्वीर भी थी। इतनी छोटी तस्वीर में भी क्यारा को साफ पहचाना जा सकता था। मर्द पता नहीं कौन था, लेकिन क्यारा भी फेवरेट्स में थी। जिस लड़की को वो मूंड चुका था वो भी अभी तक फेवरेट्स में। शायद कोई और क्यारा भी, कोई हमनाम क्यारा। उसने आई पंच करके नंबर चेक किया। नंबर वही निकला जो क्यारा सोबती ने उसे दिया था। इसका मतलब था कि मकतूल या लापरवाह बहुत था जो उस नंबर को डिलीट करना भूल गया था, या खुशफहम बहुत था जो समझता था कि क्यारा सोबती से उसका भविष्य में फिर कभी भी वास्ता पड़ सकता था। क्यारा को छोड़कर उसने बाकी नाम ब में मोबाइल नंबर अपने मोबाइल पर नोट्स में दर्ज कर लिए और चार्ज पर लगे फ़ोन को वापस उसी जगह पर रख दिया। उसकी निगाह फिर कमरे में घूमी। राइटिंग टेबल पर फ्रेम में चढ़ी एक खूबसूरत नौजवान फैशनेबल लड़की की क्लोज़अप में तस्वीर थी। लड़की कैमरे की तरफ देखती बड़े चित्त आकर्षक ढंग से मुस्कुरा रही थी।
वो टेबल पर पहुंचा। उसने हाथ को रुमाल में लपेटकर फ्रेम को उठाकर हाथ में लिया तो पाया कि फ्रेम के टॉप पर एक लंबा खांचा था, जिसमें से फ्रेम में तस्वीर पिरोई गई थी। उसने गौर से उस खांचे को देखा तो उसे लगा कि तस्वीर के पीछे कुछ और भी था। उसने फ्रेम को उल्टा करके उसे झटका दिया तो मेज़ पर एक ही जगह तीन तस्वीरें टपक पड़ीं। अतिरिक्त दो तस्वीरें उसी लड़की की नहीं थी जिसका चेहरा उसने फ्रेम में से झांकता पाया था। वो उतनी ही खूबसूरत दो जुदा लड़कियों की तस्वीरें थीं। साफ जाहिर हो रहा था कि वो आगंतुक लड़की को प्रभावित करने के प्रॉप था। वो उन लड़, तीनों लड़कियों से वाकिफ़ था और जो भी लड़की उससे मिलने पहुंचती थी वो फ्रेम में उसकी तस्वीर आगे कर देता था। जाहिर था लड़की प्रभावित हुए बिना ना रहती। वो अपने करीब उसकी फ्रेम में जड़ी तस्वीर लगा के रखता था। दूसरी लड़की आती थी तो वो फ्रेम में उसकी तस्वीर फ्रंट में कर देता था। उन तीन विभिन्न सुंदरियों की तस्वीरें जाहिर करती थीं कि अपने कॉन्मैनशिप के अभियान में वो राजनगर की तीन लड़कियों के कांटेक्ट में था, जिन्हें कि वो अपनी ठगी का शिकार बनाने का तमन्ना ही था। भूरे बालों वाली कमर पर सीलोन के नक्शे वाली जो लड़की उसके कमरे से निकल कर जाती क्यारा ने देखी थी, इस बात की प्रबल संभावना दिखाई देती थी कि फ्रेम की फ्रंट वाली तस्वीर उसकी थी, बशर्ते कि उसके जाते ही मकतूल ने तस्वीर बदल ना दी हो अगले शिकार के इंतज़ार में। बहरहाल बहुत पहुंचा हुआ खिलाड़ी था वो कॉनमैनशिप का। उसने मोबाइल से तीनों स्नैप्स की अलग अलग तस्वीरें खींच ली और उन्हें फ्रेम में यथापूर्व स्थिति में पहुंचा दिया। फ्रेम के करीब ही राइटिंग टेबल पर एक पैड पड़ा था जिसमें बड़े बड़े अक्षरों से दर्ज था, Toral Mehta, nine eight five four two eight six five three, Toral. वो नाम और नंबर उसके मोबाइल में फेवरेट्स के अंडर भी सेव्ड था, तो स्क्रैच पैड पर क्यों लिखा? कोई वजह उसे नहीं सूझी, सिवाय इसके कि वो नंबर पहले उसे बताया गया था और शायद बाद में उसने उसे मोबाइल में नोट किया था। वो मेज़ पर से हटा। जिस टेबल पर टीवी पड़ा था उसके बाजू में जूते का डब्बा पड़ा था। उसने करीब जाकर उसे उठाया तो वजन से ही जाहिर हो गया था कि वो खाली था। डब्बे पर लेडीज़ फुटवेयर्स का इंटरनेशनल ब्रांड नेम दर्ज था और भीतर एक पैम्फलेट था जिस पर असाधारण हाई हील की लाल रंग के सैंडलों का अक्स दर्ज था। डब्बे पर यूरो में कीमत दर्ज थी जो बताती थी कि जिन सैंडलों का वो डब्बा था वो बत्तीस हज़ार रुपये की थी। डिब्बा एकदम नया था, लेकिन भीतर से सैंडल गायब थी, जो कि हैरानी की बात थी। करीब ही एक बैग पड़ा था, लेकिन उसको नंबर्ड लॉक लगा हुआ था। राइटिंग टेबल के दो दराजों में कुछ नहीं था। उसने मैट्रेस उठाकर उनके नीचे भी झाँका, सिरहानों के पीछे भी देखा, लेकिन कहीं कुछ नहीं था। वो बाहर ले कमरे में आया और वार्डरोब पर पहुंचा। उसने उसका दरवाज़ा एक बाजू सरकाया और भीतर अपने आप बत्ती जल उठी। भीतर तमाम हैंगरों पर मर्दाना कपड़े टंगे हुए थे। केवल ऐन कोने में सरका हुआ एक हैंगर खाली था। वार्डरोब के पहलू में एक बंद दरवाज़ा था। उसने दरवाजे का मुआयना किया तो पाया कि उसमें उसे खोलने बंद करने के लिए मेन डोर जैसा कार्ड की का स्लॉट नहीं था।
उसमें हैंडल वाला बिल्ट इन लॉक था जो कि चाबी से खुलता था। उसने हैंडल ट्राई किया तो दरवाजे को मजबूती से लॉक्ड पाया। दरवाजे की पोजीशन से ही जाहिर होता था कि वो उस स्वीट को बगल के स्वीट से जोड़ता था और ज़रूर वो तब इस्तेमाल में लाया जाता था कि जबकि कोई बड़ा परिवार अगल बगल के दोनों स्वीट बुक किए हों। ज़रूर उस सूरत में वो दरवाज़ा खोला जाता था और इस्तेमाल में लाया जाता था ताकि परिवार के किसी सदस्य को बगल के स्वीट में जाने के लिए बाहर गलियारे में कदम ना रखना पड़े। इसी वजह से उसमें की कार्ड वाला लॉक नहीं था ताकि सिर्फ उस स्वीट का ऑक्यूपेंट उस दरवाजे को ना खोल सके और बगल के स्वीट में कोई दूसरा ऑक्यूपेंट हो तो उसकी प्राइवेसी में खलल ना डाल सके। तभी उसके मोबाइल की घंटी बजी। जौहरी की कॉल थी। उसने कॉल रिसीव की। पुलिस, खुद इंस्पेक्टर प्रभुदयाल है, ऊपर आ रहा है। सुनील ने तत्काल फ़ोन जेब के हवाले किया। वार्डरोब का दरवाज़ा यथास्थान सरकाया और वहाँ से बाहर निकला। उसने अपने पीछे दरवाज़ा यथापूर्व बंद किया और गलियारे में लिफ्ट की ओर झपटा। एक लिफ्ट ऊपर आ रही थी, तीसरे फ्लोर तक पहुंच भी चुकी थी और दूसरी टॉप फ्लोर पर खड़ी थी। उसने बेचैन भाव से सीढ़ियों की तरफ तवज्जो दी तो उस पर भी किसी के ऊपर आते कदम पड़ते जान पड़े। ऊपर आती लिफ्ट अब चौथी मंजिल पर थी। वो झपट कर वापस 506 के दरवाजे पर पहुंचा और उसकी कॉल बेल बजाने लगा। बेल बजा चुकने के बाद भी जानबूझकर उसने हाथ बेल पुश के करीब चौखट पर से न हटाया। लिफ्टों की तरफ उसने जानबूझकर पीठ फेरी हुई थी। व्हाट द हेल! उसने अपने पीछे से प्रभुदयाल की आवाज़ सुनी। सुनील ने बड़े दर्शनीय अंदाज से बेल पुश के करीब से हाथ हटाया, घूम कर पीछे देखा। अरे माई बाप, आप यहाँ? तुम यहाँ क्या कर रहे हो? वो किसी से मिलने आया था। किससे? रूम के ऑक्यूपेंट से। वो कौन हुआ? नाम लो उसका। अंशुल खुराना। जानते हो उसे? अब तो जानूंगा ही। यानी नहीं जानते, पहले से नहीं जानता था सर। कब आए? बस आपके आगे आगे। घंटी पहली बार बजाई? नहीं जनाब, तीसरी बार। जवाब नहीं मिलने की कोई वजह आई मगज में? आ, बाथरूम में होगा। दरवाज़ा ट्राई नहीं किया? किस लिए? भीतर दाखिल आ पाने के लिए। अभी तक तो ख्याल नहीं आया था, फिर भी करता तो तब करता ना जब जवाब की बाबत पूरी तरह से नाउम्मीद हो जाता। दरवाज़ा तो खुला पड़ा है। अच्छा, अंधे को दिखाई देता है कि खुला है। माई बाप, मैं अंधा तो नहीं हूँ ना। तो तुम अभी यहाँ पहुँचे हो और दरवाज़ा खुलने के इंतज़ार में खड़े हो? जी हाँ माई बाप, आप इतने सवाल पूछें, एक सवाल पूछने की मुझे भी इजाज़त दे दीजिए। क्या आप यहाँ कैसे? जवाब तुम्हें मालूम है? नहीं, मुझे नहीं मालूम।
मुझे कैसे मालूम आप यहाँ क्यों आए हैं? बाजू हटो। सुनील तत्काल दरवाजे से परे सरका। प्रभुदयाल ने साथ आए सब इंस्पेक्टर बंसल को इशारा किया। बंसल ने दरवाजे को धक्का देकर खोला और भीतर दाखिल हो गया। सुनील ने देखा कि प्रभुदयाल के साथ बंसल के अलावा दो हवलदार थे। एक काला सूटधारी युवक था जिसे उसने नीचे रिसेप्शन पर देखा था। सुनील ने दरवाजे पर से उचक कर भीतर झांकने का अभिनय किया तो प्रभुदयाल ने सख्ती से उसे परे धकेल दिया। सुनील ने आहत भाव से उसकी तरफ देखा। चुपचाप खड़े रहो। तभी बंसल चौखट पर प्रकट हुआ। उसने प्रभुदयाल को देखकर सहमति में सर हिलाया। हो गया काम? किसका? प्रभुदयाल उसे घूरता हुआ बोला। किसी ना किसी का। मैक्सिमम चांसेस इस रूम में ऑक्यूपेंट के ही हैं। कैसे जाना? क्या तुम भीतर आए थे? अरे नहीं जनाब, मैं तो अभी पहुंचा, बताया ना आपको, घंटी बजा रहा था। तो कैसे जाना? अरे जी, ये बंसल के व्यवहार से जाना, आप लोग भी एकाएक आयत से जाना और अपनी खास सुनीलियम सूंघ से जाना। जैसा कह रहे हो वैसा तुम्हें कत्ल सूझ सकता है, आखिर सुनील हो, लेकिन ये नहीं सूझ सकता कि कत्ल इस रूम के ऑक्यूपेंट का हुआ था। मैंने ऐसा तो कहा भी नहीं। मैंने तो कहा कि अगर भीतर कोई कत्ल का केस मौजूद था तो उसके रूम के ऑक्यूपेंट होने के चांसेस तो सबसे ज़्यादा थे ना। अल्फाज कुछ भी हों, लेकिन जो तुमने कहा था यकीनी तौर पर कहा था, और ऐसा तुम एक ही सूरत में कह सकते थे। तुम्हें ऑक्यूपेंट के कत्ल की फर्स्ट हैंड नॉलेज थी। हाँ, खामा खा। ठीक है खामा खा, अब नीचे लॉबी में जाकर बैठो और जब तक मैं तुम्हारा बयान ना ले लूँ वहाँ से हिलना नहीं। अरे क्या जुल्म करते हो माई बाप। कोई जुल्म नहीं, जिस काम तुम आए थे वो तो अब हो सकता नहीं, जिससे मिलने आए थे वो तो गया, अब तुम्हें क्या? मुझे है ना गरीब परवर, सामाजिक सरोकार है ना मुझे, बड़ी सरोकार वाली ये न्यूज़ है, कत्ल बहुत बड़ी न्यूज़ होती है सर। ठीक है रिपोर्टर साहब, ठीक है। देखिए सर, जैसे लाइफ बॉय है जहाँ तंदुरुस्ती है वहाँ, वैसे ही कत्ल है जहाँ ब्लास्ट है वहाँ। कैसे कर लेते हो रिपोर्टर साहब, वो भी हर बार जहाँ कहीं भी कत्ल होता है वहाँ पहले से मौजूद होते हो। इत्तेफाक की बात है, सारे इत्तेफाक तुम्हारे ही साथ क्यों होते हैं? अब ये भी इत्तेफाक की बात है। ठीक है, लॉबी में ना सही यहीं ठहरो, लेकिन खबरदार जो पुलिस के किसी काम में दखल अंदाज हुए। No sir, never. तभी पुलिस की फॉरेंसिक टीम वहाँ पहुँची। उनमें से सुनील फिंगरप्रिंट्स एक्सपर्ट शकील अहमद को और फोटोग्राफर प्रीतम कोहली को पहले से जानता था। सब भीतर दाखिल हुए। सुनील भी खामोशी से भीतर आया गया। काले सूट वाले ने बतौर रूम के ऑक्यूपेंट अंशुल खुराना की शिनाख्त की और उसे फिर रुखसत कर दिया गया। फॉरेंसिक एक्सपर्ट्स अपने काम में जुट गए। प्रभुदयाल ने सुनील की बाँह पकड़ी और उसे बाहर गलियारे में लेकर आया। अब बोलो, कैसे पहुंच गए तुम यहाँ?
सीधा सीधा बोलो, बिना कोई गोली सरकाए। लेकिन सर, आप भी तो बताइए, आप कैसे पहुंच गए यहाँ? हमारे पास एक गुमनाम कॉल आई थी। क्या कि 506 में कत्ल हुआ था? नहीं, कहा गया था कि वायलेंस का केस है, यहाँ कोई मर रहा था या मर गया था, बस इतना ही कहा गया था और लाइन कट गई थी। पुलिस रूटीन के तौर पर कॉल ट्रेस तो की गई होगी ना? की गई थी। कूपर रोड के मोड़ पर एक पेट्रोल पंप है, वहाँ के पीसीओ से की गई थी। अब तुम बोलो। आ, ब्लास को भी मिलती जुलती ही कॉल मिली थी, बस वो गुमनाम नहीं थी। कौन था कॉल करने वाला? वो ब्लास का रेगुलर इन्फॉर्मर था। नाम बोलो। सुनील ने मजबूरी से और बढ़ती मजबूती से इनकार में सर हिलाया। प्रभुदयाल ने घूर कर उसे देखा। आप जानते हैं ना ऐसा करना कायदे के खिलाफ होगा, और ये भी जानते हैं कि मीडिया पर अपना इन्फॉर्मेशन का सोर्स रिवील करने का दबाव नहीं डाला जा सकता। तो तुम ये कहना चाहते हो कि ब्लास पुलिस की तरह इन्फॉर्मर को शह देता है? सर, सारे अखबार वाले देते हैं। कड़क खबर कैसे भी मिले, कहीं से भी मिले, मीडिया को मीडिया तो उसका हमेशा वेलकम ही करती है। क्या बोला तुम्हारा इन्फॉर्मर? आपको याद है पाँच साल पहले नेपियन हिल के एक बंगले में मर्डर हुआ था, जो कि नेपियन हिल मर्डर केस के नाम से मशहूर हुआ था। हम्म तो फिर आपको याद होगा कि कातिल आज तक नहीं पकड़ा गया। वो अंडरवर्ल्ड से ताल्लुक़ रखती वारदात थी, जिसमें सुपारी लगाकर कत्ल किया गया। ऐसी सुपारी किलर हमेशा बाहर से आता है, वारदात को अंजाम देकर चलता बनता है, इसलिए कभी पकड़ में नहीं आते। और जब तक पुलिस को वारदात की खबर लगती है, तब तक सुपारी किलर मौका वारदात से सैकड़ों मील दूर चला जाता है। ठीक, इन्फॉर्मर के जरिए हमें टिप मिली थी कि इस कत्ल के लिए जिम्मेदार कातिल होटल स्टार लाइट के कमरा नंबर 506 में मौजूद था। इसलिए तुम यहाँ आए थे? हाँ, कातिल से मुलाकात करने। वेल, इरादा तो यही था। तुम उसे सुपारी किलर ठहराते तो वो तुम्हें ज़िंदा छोड़ देता। ऐसा कुछ करने का मेरा कोई इरादा नहीं था। हमें टिप ये मिली थी कि वो नारकोटिक्स स्मगलर था। तुम कहते और वो मान जाता। इनकार तो करता ही, फिर ये तो बताता ना कि असल में कौन था। अगर वो अपनी कोई जुदा पुख्ता आइडेंटिटी स्थापित कर देता तो ठीक था, वरना मैं उसकी और पड़ताल करता। कौन करता? सुनील भाई मुल्तानी? हाँ, बजाते खुद। आप क्या कहना चाहते हैं? एक ज़राइम पेशा शख्स से जो कि तुम्हारे वजूद के लिए निहायत ख़तरनाक साबित हो सकता था, मिलने अकेले चले आए? अकेले तो नहीं आया था, एक साथी है साथ में जो नीचे लॉबी में मौजूद है। कौन? आप उसे नहीं जानते। नाम लो। जौहरी।
वो तो तुम्हारे सदा शराबी यूथ क्लब वाले यार के लिए काम करता है। यानी कि आप उसे जानते हैं। तुम कहते हो वो नीचे लॉबी में है, यहाँ तो तुम अकेले ही पहुँचे। कोई ऊंच नीच होती तो लॉबी में से यहाँ तुम्हारी मदद करने कौन आता? बोलो। मुझे उम्मीद नहीं थी कि कोई ऊंच नीच होती। इतने बिजी होटल में किसी पर कातिलाना हमला करना हंसी खेल तो नहीं। नमूना अंदर मौजूद है हंसी खेल का। दोनों बातों में फ़र्क है सर। वो रूम का रजिस्टर्ड ऑक्यूपेंट है जिसका किसी आउटसाइडर ने कत्ल किया। ऐसा कोई ऑक्यूपेंट अपने ही कमरे में किसी आउटसाइडर का, यानी कि मेरा, कत्ल करना अफोर्ड नहीं कर सकता था। बाहर से कोई आया और कत्ल करके चला गया? हाँ जाहिर है, सुपारी किलर का, जिसके मिलते तो तुम उस जिसे नारकोटिक्स स्मगलर बताते। क्या कहना चाहते हैं आप जनाब? तुम्हारी खुफिया जानकारी पर एतबार लाया जाए तो भीतर नेपियन हिल मर्डर केस का कातिल मरा पड़ा है, नहीं? सुनील ने जवाब नहीं दिया। ऑक्यूपेंट के बारे में तुम और क्या जानते थे? कुछ नहीं। रिसेप्शन से पता नहीं किया? कोशिश की थी लेकिन वो लोग कुछ बताने को तैयार ही नहीं हुए। नाम तो मालूम होगा। नहीं। क्यों? इन्फॉर्मर ने नहीं बताया? ना। इसलिए अपनी खुद की रिसर्च करने तुम यहाँ चले आए, अकेले, अनआर्म्ड। अब था तो ऐसा ही। मुलाकात के तमन्ना ही 506 के अभी घंटी ही बजा रहे थे कि पुलिस आ गई। जी, इस बात की तरफ तुम्हारी तवज्जो नहीं गई कि दरवाज़ा लॉक्ड नहीं था? नहीं गई, मैं बस अभी पहुंचा ही तो था और थोड़ी देर जवाब ना मिलता तो शायद चली ही जाती। क्या करते? दरवाज़ा खोलकर अंदर चले जाते? नहीं, खोलकर चौखट से आवाज़ लगाता। नाम जाने बिना कैसे आवाज़ लगाते? तो आप ऐसा सवाल ही मुझसे क्यों पूछ रहे हैं सर? रिपोर्टर साहब, पूछ रहा हूँ, सच कह रहे हो, भीतर तो नहीं गए थे? मैंने आपसे कभी झूठ बोला है? हाँ, दर्जनों बार। सुनील ने आहत भाव से उसकी तरफ देखा। ड्रामा मत करो, तुम्हारी नस नस से वाकिफ़ हूँ मैं। मैं मान ही नहीं सकता कि तुम भीतर नहीं गए थे। अब तो आप ये मुझ पर जुल्म, बस करो और टलो यहाँ से। अच्छा टलता हूँ, लेकिन वारदात के बारे में कुछ बताइए तो सही। अभी कुछ नहीं बताया जा सकता, अभी तफ्तीश बस शुरू हुई है। नीचे लॉबी में जाकर इंतज़ार करो, दो घंटे बाद प्रेस को कुछ बताने की नौबत आएगी। इतना इंतज़ार, हाय, मैं अफोर्ड नहीं कर सकता। ऐसे तो कल के ब्लास्ट में इस कत्ल की न्यूज़ नहीं जा पाएगी। तो वो तुम्हारी प्रॉब्लम है। है तो सही। वो फूलदान? क्या बोला? पीतल का फूलदान जो भीतर सेंटर टेबल पर पड़ा था, प्लास्टिक के कभी ना मुरझाने वाले फूलों से सुसज्जित। उसे साफ जाहिर होता है कि वो मेज़ पर से गिरा था, फिर उसे उठाकर वापस मेज़ पर रखा गया। हाँ तो ऐसा कत्ल के बाद कातिल ने क्या हो सकता है, लिहाजा उस पर उसकी उंगलियों के निशान हो सकते हैं।
अच्छा हुआ तुमने मुझे बता दिया, वरना इतनी बारीक बात कहाँ मेरी समझ में आने वाली थी। सॉरी, तो वो आपकी तवज्जो में है? प्रभुदयाल ने जवाब नहीं दिया। उसने घूर कर सुनील को देखा। अच्छा जाता हूँ जनाब, जाता हूँ। जाने से पहले एक बात और सुनते जाओ। क्या? अगर कल के ब्लास्ट में मुझे मकतूल की तस्वीर छपी दिखाई दी तो तुम्हारी खैर नहीं। वो तस्वीर अपने आप में इस बात का सबूत होगा कि तुम कमरे के भीतर गए थे, समझे? सुनील खामोश रहा। छापना तस्वीर, यूँ साबित करना एक बार फिर कि ब्लास्ट को सबसे आगे, और फिर देखना मैं तुम्हारी क्या गत बनाता हूँ। क्या चार्ज लगाएंगे आप? ट्रेसपासिंग, फोर्स एंट्री, समझ गए? और साथ में tampering with the evidence in the murder case, समझे? सुनील से कुछ कहते ना बना। चलो अब यहाँ से। Okay, thanks for nothing. Sunil Vivek Nagar पहुंचा। जौहरी को उसने कूपर रोड से ही रुखसत कर दिया और रमाकांत की आई ट्वेंटी कार खुद कब्जा ली थी। बड़ी सहूलियत से वो उस हाउसिंग कॉम्प्लेक्स तक पहुंच गया जिसमें क्यारा सोबती का आवास था। लिफ्ट के ज़रिए वो चौथी मंजिल पर पहुंचा जहां कि उसका फ्लैट था। उसने कॉल बेल बजाई। कुछ क्षण की खामोशी के बाद दरवाज़ा खुला और नाइटी पहने चौखट पर क्यारा प्रकट हुई। सुनील को देखकर अपनी जमाई छुपाती वो जबरन मुस्कुराई। क्या कर रही थी? सोने की तैयारी। कैसे आई? आ, तुमसे बात करनी थी। तो सुबह नहीं हो सकती थी? नहीं, अभी करनी है। उसने उसे फ्लैट के छोटे से ड्राइंग रूम में ले जाकर बिठाया और खुद उसके सामने बैठी। उसने सप्रयास सुनील की ओर देखा। मैं ऐसे शख्स से झूठ की उम्मीद नहीं करता जो मेरे मदद का तालिब हो। आ, किसने झूठ बोला आपसे? तुमने। मैंने? हाँ। क्या झूठ बोला मैंने? तुम्हें नहीं मालूम, यानी कि मेरे से कहलवाओगी। तुमने झूठ बोला कि होटल में तुम आदित्य खन्ना उर्फ अंशुल खुराना के कमरे में दाखिल नहीं हुई थी। मैं मैं सच कहती हूँ, कॉल बेल के जवाब में उसने दरवाज़ा नहीं खोला था। तुम्हें कॉल बेल के जवाब की ज़रूरत नहीं थी। तुम्हें मालूम था कि दरवाज़ा लॉक्ड नहीं था। तुम भीतर दाखिल हुई थी और उससे मिली थी। ओ नो, हो यस, ठगी से गवाई अपनी रकम को लेकर तुम्हारी उससे तकरार हुई थी। तुमने उससे अपनी उन्नीस लाख रुपए की रकम की वापसी की मांग की थी, जिसको लौटाने से उसने साफ इनकार कर दिया था। फिर वही तकरार इतनी वायलेंट हो गई कि तुमने उसकी छाती में चाकू घोंप दिया। मैं? अरे मेरे पास कहाँ से आया चाकू? ये तो तुम ही बताओगी ना। या फिर चाकू तुम्हारे पास था या तुम्हें वहाँ पड़ा मिला था, तुमने चाकू उसकी छाती में घोंपा था जो कि उसकी मौत की वजह बना था। ऐसा तुमने इरादतन किया था या ये एक वक्त इस जुनून के हवाले कर बैठी थी? अब ये तो तुम जानो। तुम प्लीज़ मेरा यकीन करो, मैंने कत्ल नहीं किया।
सिर्फ कत्ल किया नहीं, बल्कि भूरे बालों और कमर पर बर्थ मार्क वाली उस लड़की के बाबत झूठ बोला जिसे तुम कहती हो कि तुमने मकतूल के कमरे से निकलकर जाते हुए देखा था। अगर तुम्हारी कहानी को फर्जी करार ना दिया जाए तो वो उसमें फिट नहीं बैठती, क्योंकि तब कातिल वो होती जो लाश को पीछे छोड़कर जा रही थी। तुम कहती हो कि जब उसने तुम्हारे लिए दरवाज़ा खोला था तब वो लकड़ी के एक चेयर पर बैठा हुआ था और वो लड़की अंदर सोफ़ा चेयर पर बैठी हुई थी और ज़ाहिर तौर पर वो उससे बातचीत कर, करता हुआ उठा और तुम्हारे लिए दरवाज़ा खोलने आया था। लिहाजा तुम्हारे वहाँ पहुँचने के वक्त भीतर अमन शांति का माहौल था। फिर चुटकियों में कत्ल की नौबत क्यों आ गई? कातिल कत्ल करने वाला हो तो ऐसा करने से पहले क्या वो चेयर पर बैठकर रिलैक्स कर रहा होता है? वो खामोश रही। ऐसी कोई लड़की नहीं थी, वो तुम्हारी कल्पना के ऊपर थी, क्योंकि तुम चाहती थी कि कातिल उसे समझा जाता। तुम अपना गुनाह उस फर्जी लड़की के साथ थोपना चाहती थी। मैंने कत्ल नहीं किया, तुमने किया। कत्ल ने ही तुम्हारे होशो हवास उड़ाए थे जो यूथ क्लब पहुंचने तक तुम्हारे काबू में नहीं आए थे। जब तुम मुझे यूथ क्लब में मिली थी तो तुम्हारे होश इसलिए नहीं उड़े हुए थे क्योंकि तुम भाग दौड़ अफरा तफरी से पशेमान थी। तुम्हारे होश इसलिए उड़े हुए थे क्योंकि तुम कत्ल करके हटी थी। नहीं, और तुम्हारा ये कहना भी झूठ है कि यूथ क्लब पहुंचने से पहले तुमने 20-25 मिनट नज़दीकी पार्क में गुजारे थे। ऐसा तुमने वक्त का हिसाब माकूल बनाने के लिए किया था। असल में तुम्हारा वो वक्त मकतूल के साथ तकरार में गुजरा था, उस तकरार में गुजरा था जिसका समापन कत्ल पर जाकर हुआ था। नहीं, मेरा यकीन करो, मैंने कत्ल नहीं किया। तुम्हें कत्ल की खबर है? तुम्हारी बातों से जाहिर हो रहा है कि तुम्हें कत्ल की खबर है। हाँ या ना में जवाब दो। हाँ, मुझे खबर है। क्यों खबर है? क्योंकि तुम कमरे के अंदर गई थी। हाँ, और फिर भी कहती हो कि झूठ नहीं बोला। मजबूरन बोला। एक्सप्लेन। उसकी उसकी हालत बता रही थी कि जो हुआ था वो तभी होके हटा था। खून तब भी उसकी छाती में से बह रहा था और और वो अभी जिंदा था। क्या? हाँ, उसकी सांसें फंस फंस कर चल रही थी, लेकिन चल रही थी। मैं उसके सामने उकड़ू होकर बैठी। मैंने उससे पूछा क्या हुआ, लेकिन वो बोल नहीं पाया। मैं उसकी बाँह पकड़कर उसे तनिक झिझोड़ कर सवाल किया तो उसने बोलने की कोशिश की और उस कोशिश में सिर्फ एक लफ्ज़ समझ में आया, मंगला। तुमने साफ सुना? साफ तो नहीं सुना, साफ तो वो बोल भी नहीं पा रहा था। साफ बोलने लायक उसकी हालत ही नहीं थी, लेकिन उस हाल में भी एक लफ्ज़ उसने बोला और जो मेरी समझ में आया वो मंगला था।
पहले मुझे लगा कि वो बंगला बोल रहा है, लेकिन मेरे दिल ने यही गवाही दी कि वो मंगला कह रहा है, किसी का नाम ले रहा था। क्यों? ये भी कोई पूछने की बात है? क्योंकि कातिल मंगला नाम की कोई लड़की थी। कौन मंगला? मुझे नहीं मालूम कौन मंगला। शायद तुम्हारी तरह ठगी की शिकार हुई लड़की। हाँ, हो सकता है। कहीं उसने जंगला तो नहीं कहा था? क्या? बेडरूम के आगे एक बालकनी थी जिसकी रेलिंग लोहे की ग्रिल की थी। ऐसी रेलिंग को जंगला भी कहते हैं। जो एक शब्द वो बोल सका था, कहीं वो जंगला तो नहीं था जो उसने ये बताने के लिए बोला हो कि कातिल उधर से फरार हुआ था। तुम मुझे कंफ्यूज कर रहे हो। बालकनी के बाएं पहलू में फायर एस्केप की सीढ़ियाँ थीं, जिनकी वजह से कातिल का उधर से फरार होना मुमकिन तो था। फ्रंट का रास्ता क्लियर नहीं था, इसलिए निकासी के लिए उसे वो अल्टरनेट रास्ता सूझा जो आ, उसने अख्तियार किया। नहीं, मैं तुम्हें फिर कहती हूँ कि मुझे मंगला सुनाई दिया था। और फिर आगे, फिर मेरी आंखों के सामने उसने दम तोड़ दिया। इसका मतलब समझती हो? नहीं, अब समझो। इसका मतलब ये है कि वो वारदात तुम्हारे वहाँ पहुँचने से बस ज़रा पहले होकर हटी थी और कातिल या कातिला अभी भी भीतर था। ओ my God! तुमने एकाएक आकर कॉल कॉल बेल बजा दी थी तो वो भीतर फंस गया था। दरवाज़ा अनलॉक था और इस वजह से किसी भी क्षण तुम भीतर दाखिल हो सकती थी। अपनी इस कोशिश में तुमने दरवाज़ा खोला तो वो जाकर पीछे कमरे में, बेडरूम में छुप गया। वो तुम्हारी आंखों के सामने मर गया। फिर तुमने क्या किया? मैंने मैंने क्या किया? मैंने बहुत शिद्दत से महसूस किया कि अगर किसी तरीके से उस घड़ी मेरी वहाँ हाजिरी लग जाती तो यकीनी तौर पर मुझे ही कातिल समझा जाता। इस वजह से मैंने उस बर्थ मार्क वाली लड़की की कहानी गढ़ी। किसके लिए गढ़ी? ऐसे शख्स के लिए गढ़ी जो तुम्हारा तरफदार था। मैं शर्मिंदा हूँ। ऐसी कोई लड़की जिसके भूरे बाल और सैंडल्स ही दिख रही थी, भीतर सोफे पर बैठी तुमने नहीं देखी थी? नहीं देखी थी। उस बाबत भी तुमने जो कहा अपनी लड़की वाली फर्जी कहानी को मजबूत करने के लिए कहा। हाँ। और फिर क्या किया तुमने? मैं फ़ौरन वहाँ से निकल पड़ी। किसी चीज़ को छुआ था? नहीं। ख़ास तौर से छाती में धसे चाकू के मूठ को? गॉड नहीं, मुझे तो ख्याल तक नहीं आया था। हालात बताते थे कि सेंटर टेबल पर पड़ा एक फूलदान वहाँ से उलट कर नीचे कारपेट पर जा गिरा था। उसे उठाकर वापस टेबल पर तुमने रखा था? नहीं। वापसी में सच में जाकर नज़दीकी पार्क में बैठी थी? हाँ हाँ, उस वारदात ने मेरे होश उड़ा दिए थे। होटल से निकलकर मैं सच में काफ़ी देर नज़दीकी पार्क में बैठी रही थी और तभी वहाँ से हिली थी जब मेरे होशो हवास कदरन ठिकाने आए थे। कमरे में कितनी देर ठहरी थी? मुश्किल से एक मिनट। मैं सकते में आ गई थी, जड़ हो गई थी, शायद दो मिनट बस। किसी चीज़ को छेड़ा था?
अभी तो तुमने पूछा, मैंने पहले भी बोला। पहले मेरा सवाल स्पेसिफिक था, चाकू फूलदान की बाबत। अब मेरा सवाल जनरल है। नहीं, मैंने किसी चीज़ को नहीं छेड़ा था। मेरी हालत ही नहीं थी कि मैं किसी और चीज़ की ओर तवज्जो देती। मेरे तो होश उड़ गए थे। मैं तो फ़ौरन वहाँ से भाग निकली थी। किसी को गलियारे में देखा था? अब से झूठ नहीं बोलना। नहीं देखा था। और लॉबी में उस समय किसी की तुम्हारी तरफ तवज्जो गई थी? नहीं, लॉबी में उस घड़ी काफ़ी हलचल थी, किसी ने मेरी तरफ तवज्जो नहीं दी थी। तो मेरे से झूठ क्यों बोला? मैं शर्मिंदा हूँ। पहले भी बोला, दो बार इजहार से शर्मिंदगी का असर दोबारा नहीं हो जाता। वो मेरी नादानी थी, मुझे तुमसे झूठ नहीं बोलना चाहिए था। अब गलती सुधार रही हो या अभी भी पैतरेबाजी कर रही हो? उसने आध भाव से सुनील को देखा। हाँ, ऐसे देखने की कोई ज़रूरत नहीं, तुमने खुद अपना क्रेडिट ख़राब किया है। I am sorry. Yes, be so. I am. फर्जी लड़की के बयान में, बर्थ मार्क वाली लड़की के बयान में तुमने उसकी हाई हील पर बड़ा जोर दिया था, वजह? नहीं, बस आजकल एक्स्ट्रा हाई हील का बहुत फैशन है। दूसरे उसकी वजह से उसके कद काट का मेरे अंदाज़ा गड़बड़ा जाता तो भी चलता। आजकल पाँच पाँच इंच तक हाई हील चलती है, उसके होते क्या एक्यूरेट अंदाज़ा होता कद का? यानी उसका हुलिया गोल मोल कुछ अलग सा तुम बयान करना चाहती थी। हाँ हाँ, क्योंकि लड़की फर्जी थी तो हुलिया भी तो फर्जी ही होता ना। हाँ। बेडरूम में गई थी? बिल्कुल भी नहीं, मैंने तो बाहर कमरे के मिडल से भी आगे एक कदम नहीं रखा था। जाती तो जानती क्या होता। क्या होता? तुम भी वहीं मरी पड़ी होती। उसके शरीर ने स्पष्ट झुरझुरी ली। गवाह कौन छोड़ता है? क्या वाकई कातिल बेडरूम में था? जब वारदात तभी होके हटी थी तो और कहाँ होता? मैं बेडरूम में गई होती तो मेरा भी खून कर देता। बोला ना, गवाह कौन छोड़ता है। लेकिन लेकिन जब तुम कहते हो कि वो बालकनी का जंगला लांघ कर फायर एस्केप के रास्ते भागा तो उसका बेडरूम में क्या काम? पिछली सारी दीवार भारी पर्दे से कवर थी। पर्दा सरकाए बिना नहीं जाना जा सकता था कि पीछे खिड़की थी, दरवाज़ा था और आगे बालकनी थी। मुमकिन है पर्दा सरका के बाहर झांकने का ख्याल उसे फ़ौरन न आया हो। ओह, पर वो था कौन? अब क्या पता कौन था। मंगला का जिक्र करके तुमने नई घुंडी डाल दी है। कोई औरत भी वारदात के लिए जिम्मेदार हो सकती है। उसने उसने बोला था मंगला। साथ ही ये भी तो कहती हो ना कि साफ नहीं बोला था। फिर भी मेरे ख्याल से तो मंगला के सिवाय उसने कुछ नहीं कहा था।
चाकू मूठ तक छाती में पैबस था। मैं नहीं समझता कि इतना फोर्सफुल वार कोई औरत कर सकती थी। फिर उसने मरने से पहले मंगला क्यों कहा? शायद कुछ और कहा जिसे तुमने मंगला समझा। क्या? मुझे क्या पता, मुझे तो मंगला ही सुनाई दिया था। फिर ये भी तुम्हारी खामा ख्याली है कि कोई औरत चाकू का जोरदार वार नहीं लगा सकती? कातिल को औरत साबित करने में तुम्हारी कोई खास दिलचस्पी है? अरे नहीं भाई, तुम भी बात को कहाँ से कहाँ लेकर उड़ जाते हो। बेडरूम में एक बहुत कीमती हाई हील की सैंडल्स का डब्बा मौजूद था, लेकिन डब्बे में सैंडल नहीं थी। तुमने सैंडल बाहर ड्राइंग रूम में कहीं देखी थी? नहीं, क्यों? ताकि वैसी सैंडल को तुम अपनी फर्जी कहानी में सजा पाती। नहीं, मुझे ना ऐसे सैंडल्स की खबर है ना डब्बे की खबर है। मैं बेडरूम में नहीं गई थी कि डब्बा देख पाती। मैंने तो लाश से आगे कदम ही नहीं रखा था। फिर इतनी देर तो मैं वहाँ ठहरी ही नहीं थी कि बेडरूम का फेरा लगा पाती। हम्म, वो खाली डब्बा मुझे हैरान कर रहा है। मर्द के पास कीमती जनाना सैंडल्स का क्या काम, सिवाय इसके कि वो प्रेजेंटेशन आइटम थी, किसी मैडम जी के लिए कीमती तोहफ़ा थी। ये नहीं हो सकता कि मैडम जी ने तोहफ़ा कबूल किया लेकिन सैंडल्स ही कचबाई, हाँ, और डब्बा पीछे छोड़ दिया। अब मुझे क्या पता सैंडल उसने हाथों के हाथ शायद पहन ली हो। ठीक, फिर जो उतारी थी वो कहाँ गई? हैंडबैग में रख ली, जबकि रखने के लिए वहाँ डिब्बा था। कियारा का सर स्वयं इंकार में हिला। वो होटल का कमरा था। होटल के कमरे में सैंडल्स के खाली डब्बे की कोई तुक नहीं बनती। घर में तो लोग बाग डब्बा अगर बढ़िया हो, मजबूत हो तो स्टोरेज के इस्तेमाल के मद्देनज़र नहीं फेंकते। होटल के कमरे में खाली डब्बे का क्या काम? डब्बे पर बत्तीस हज़ार रुपये कीमत लिखी हुई थी। कोई मर्द इतनी कीमती जनाना आइटम गिफ्ट देने के लिए ही खरीद सकता है। पैकिंग बिना गिफ्ट का क्या मतलब? वो खामोश लग रही। लिपस्टिक कौन सी लगाती हो? क्या? मैं लिपस्टिक नहीं लगाती। होठ तो बड़े चमक रहे हैं। वो लिप ग्लॉस लगाती हूँ। आई सी, लिपस्टिक लगाती ही नहीं हूँ। कभी फॉर्मल ओकेज़न पर, शादी ब्याह पार्टी में, वैसे अमूमन नहीं लगाती। लिपस्टिक रखती तो होंगी ना? हाँ, हैंडबैग में। नहीं, मैं हैंडबैग में जब मुझे कहीं पार्टी वगैरह में जाना होता है तब ले जाती हूँ, वैसे नहीं। ड्रिंक करती हूँ? रूटीन के तौर पर नहीं, कभी कभार एज सोशल ड्रिंकर। वाइन या वोदका? नेवर, मैं बस यही लेती हूँ, विस्की नहीं। अच्छा, अपना हाथ आगे करो। क्या? दोनों हाथों को मेरे आगे फैलाओ। उसने निर्देश का पालन किया। सुनील ने देखा कि उसके बाएं हाथ के बीच की उंगली में सोने की अंगूठी थी जो कि जड़ाऊ नहीं थी। दाएं हाथ की कलाई में सिर्फ एक लेडीज़ वॉच थी। उसने सर उठाकर उसके गले और कानों पर निगाह डाली तो पाया कि कानों में मामूली टॉप्स थे और गला खाली था।
मुझे जेवरों का शौक़ नहीं। उसने जैसे उसके मन की बात भापी। कमाल है। वो चुप रही। अब फाइनली मुझे ये बताओ कि जो अब तक कहा सच कहा? हाँ, as God is my जज I spoke the truth. इस वक्त गॉड तुम्हारा जज नहीं है, इस वक्त मैं तुम्हारा जज हूँ। मैंने जो कहा सच कहा। Okay, I believe you. Good night, sweet dreams. अब अब क्या होगा सुनील? अभी जो हुआ है वो ठीक से समझ तो आ ले, फिर मालूम पड़ेगा कि क्या होगा। और हाँ, एक बात और, कत्ल के वक्त के आसपास पुलिस को होटल में तुम्हारी मौजूदगी की बाबत जानकारी हासिल हो सकती है। हो नो, मैंने कहा हो सकती है, इसलिए तुम्हें नेक राय है कि पुलिस से झूठ बोलने से परहेज़ करना। खामा खा उनसे झूठ बोलोगी तो अपना केस ख़राब कर लोगी। उन्होंने मुझे कातिल समझ लिया तो? हाँ, ऐसा हो सकता है। इस वजह से तुम्हें छोटी मोटी जहमत भी उठानी पड़ सकती है, लेकिन अंतिम जीत तो हमेशा सच की होती है ना। अगर तुम बेगुनाह हो, मैं हूँ, बाय गॉड मैं, तो दुनिया की कोई का ताकत भी तुम्हें गुनहगार साबित नहीं कर सकती। ओके? उसने कठिन भाव से सहमति में सर हिलाया। एंड माइंड इट, एक अकल का अंधा अभी भी तुम्हारी तरफ है। कौन? सुनील भाई मुल्तानी। सुनील दस बजे ब्लास्ट के ऑफिस में पहुंचा। सीढ़ियां चढ़कर वो पहली मंजिल पर पहुंचा और रिसेप्शन के आगे से गुजरा। रेणु के पूछने पर उसने सारी बात बताई। हो, आजकल इस किस्म के हाई फाई क्राइम बहुत बढ़ गए हैं। लड़कियां आम शिकार हो रही हैं फंदेबाजों के। तू संभल के रहना, मेरे को कोई खतरा नहीं। मेरे पास बाप दादाओं का छोड़ा या खुद का कमाया कोई बड़ा रोकड़ा तो है नहीं, मेरे पीछे कौन पड़ेगा। फिर भी फिर भी पड़ेगा ना तो खता खाएगा। क्या करेगी? भून के खा जाऊंगी। मुझे पूरा यकीन है तू ऐसा कर सकती है। वो हंसी। हंसती बहुत अच्छा है। और भी कई काम है जो मैं अच्छे करती हूँ। मसलन? वो होठ दबाकर हंसी। ये खास हंसी ही बता रही है कि कोई वाहियात बात है तेरे जहन में। है तो सही। क्या? सोचो। फुर्सत में सोचूंगा। अभी ये बता, तुझे उस लड़की से हमदर्दी है? हाँ। दिल से? हाँ, कह तो रही हूँ। तो फिर एक काम कर। क्या? अपनी होशियारी कहीं और दिखा। कहाँ? कैसे? सुनील ने उसका स्क्रैच पैड करीब घसीट कर उस पर एक नाम और नंबर लिखा और पैड वापस करके उसके सामने सरकाया। तोरल मेहता। रेणु ने पैड पर से पढ़ा, nine eight five four two eight six five three. हाँ, तो इसका कोई अता पता निकाल। अता पता क्या? अरे भाई, नाम है, नंबर है तो कोई एड्रेस भी होगा ना। हम्म, ये एयरटेल का नंबर है और ऐसे नंबर पोस्टपेड कनेक्शंस के होते हैं। शाबाश, well begun is half done. तो मैं करती हूँ कुछ अभी, और क्या अगले हफ्ते जीती रहे। वो वहाँ से हटा और अपने कैबिन में पहुँचा।
उसकी मेज़ पर उस रोज़ का ब्लास्ट पड़ा था। खबर की कत्ल की खबर मुख पृष्ठ पर छपी थी। अलबत्ता सुनील के साथ मकतूल की लाश की तस्वीर छपवाने से परहेज़ किया था। वो तस्वीर छपती तो सिर्फ ब्लास्ट में छपती, जो कि ब्लास्ट के सर सहरा होता। लेकिन सुनील ने प्रभुदयाल से पंगा न लेने को ही तरजीह दी। उस सिलसिले की शुरुआत से ही प्रभुदयाल उसके खिलाफ हो जाता और ये सही नहीं था। तभी रेणु ने भीतर कदम रखा। उसने उसके सामने स्क्रैच पैड का वही वर्का लिखा हो जिस पर सुनील ने तोरल का नाम और मोबाइल नंबर घसीटा था और उसके नीचे दर्ज था, हाउस नंबर बाईस, first floor floor, Sanatan road. इतनी जल्दी जान लिया? हाँ, बहुत बढ़िया। अरे मैंने उस नंबर पर कॉल लगाई और रॉब से कहा कि एयरटेल से बोल रही हूँ, आपका पिछला बिल जमा नहीं हुआ जैसे कि अपेक्षित था। उसने कहा कि उसने तो चेक कलेक्शन बॉक्स में डाला था। मैंने चेक की डिटेल्स पूछी जो उसने बता दी। फिर मैंने पूछा उस कि उसके पास पिछला बिल था? जवाब मिला था। मैंने उसको रिलेशनशिप और बिल नंबर दोहराने को बोला। फिर बाएँ बॉक्स की एंट्री पढ़ के सुनाने को बोला। उस बॉक्स में तुम जानते हो कि नाम और पता होता ही है, जो उसने दोहरा दिया और मैंने नोट कर लिया। बस। वाह, तूने तो कमाल कर दिया। साथ ही बोल दिया कि अगर दोबारा फ़ोन ना आए तो समझ लें कि चेक ट्रेस कर लिया गया था और चेक अमाउंटेड क्रेडिट कर दी गई थी। कमाल। अब मेरा ड्रिंक डिनर पक्का? बिल्कुल, वो तो तेरे कुछ किए बिना भी समझ पक्का, लेकिन जब इतना किया है तो इसी काम को थोड़ा और आगे सरका। क्या करूं? सुनील ने उसे मकतूल के मोबाइल के फेवरेट्स कॉलम से नोट किए क्यारा को छोड़कर बाकी तीन के नाम और मोबाइल नंबर लिख कर दिए। वैसे ही जुगत इनके पते निकालने में कर। फिर डिनर ड्रिंक पक्का, वो भी डबल। बिल्कुल, ड्रिंक भी देखेंगे, जो पूछा है उसका जवाब दो। पक्का। कब? शनिवार शाम को, फिर अगले शनिवार शाम को। जीता रह जवान दी मुझ। और वो चली गई। ग्यारह बजे जौहरी का फ़ोन आया। मैं होटल स्टारलाइट से बोल रहा हूँ, क्योंकि आप चाहते थे कि मैं आज भी होटल का मौका वारदात का चक्कर लगाऊँ। हाँ, क्या पोजीशन है? इस वक्त पुलिस यहाँ मौजूद नहीं है, लेकिन रूम नंबर 506 को पुलिस सील करके गई है। हम वो तो रूटीन है, बस इतनी सी बात के लिए फ़ोन किया। नहीं, असल बात यह है कि कल रिसेप्शन के स्टाफ ने गलत बयानी की थी कि पाँचवीं मंजिल का सिर्फ एक कमरा 506 ऑक्यूपाइड था। कैसे गलत बयानी? बगल का कमरा 505 भी ऑक्यूपाइड है। कैसे पता चला? जब मैं पाँचवीं मंजिल पर गया था तो मैंने 505 के दरवाजे पर ब्रेकफास्ट की खाली ट्रे पड़ी देखी थी, जो कि इस बात की साफ चुगली करती थी कि भीतर कोई था और जिसको रूम में ब्रेकफास्ट सर्व किया गया था, जिसके ने ब्रेकफास्ट के बाद फ्लोर वेटर के पिक करने के लिए खाली ट्रे बाहर रख दी थी। कौन था वो?
मैंने फ्लोर वेटर को ही पटाखा उससे मालूम किया था। वो रूम होटल के एक असिस्टेंट मैनेजर के कब्ज़े में है। बेटर ने उसका नाम तुषार अब्रोल बताया है। अब वो कमरा मंथली बेसिस पर उसके पास रहता है। यानी किराया भरता है? पच्चीस फ़ीसदी। क्या मतलब? नए मैनेजमेंट के अंडर वो होटल अभी ठीक से नहीं चल रहा। टेक ओवर के बाद से ही ऑक्यूपेंसी मुश्किल से चालीस परसेंट हो पाती है। इसलिए होटल का कोई अधिकारी चाहे तो वो डिस्काउंटेड रेट पर होटल के में कमरा हासिल कर सकता है। कितना डिस्काउंट? पिछहत्तर परसेंट। इतना? हाँ, यही मालूम पड़ा है। बड़ा जनरल मैनेजमेंट है स्टाफ के लिए तो। वाह! सुनने में आया है कि वो दो महीने से उस रूम में है और आगे भी होगा। ऑक्यूपेंसी रेट इम्प्रूव ना हुआ तो होगा ही। हम्म, जब वो इतने अरसे से उस फ्लोर पर रह रहा था तो तुम्हें ये क्यों बोला गया कि सिर्फ पाँच सौ छः ऑक्यूपाइड था? ये नहीं बोला गया था। ये बोला गया था कि उस फ्लोर के बारह कमरों में से सिर्फ एक पाँच सौ छः गेस्ट के हवाले था। तो क्या फ़र्क हुआ? फ़र्क हुआ ना सर। जिस रिसेप्शनिस्ट से कल मैंने ये जानकारी निकलवाई थी, आज मैं उससे फिर मिला था। वो कहता है कि उसने असिस्टेंट मैनेजर तुषार अब्रोल के हवाले कमरे को काउंट नहीं किया था, क्योंकि वो गेस्ट के हवाले तो था नहीं, स्टाफ के हवाले था। नॉनसेंस। अब जो उसने कहा मैंने आपको बता दिया। तुम तुषार अब्रोल से मिले? लॉबी में शक्ल देखी थी, मिलने वाली तो कोई बात ही नहीं थी। क्या देखा शक्ल में? चालीस से एक साल का था, क्लीन शिफ्ट, हॉस्पिटैलिटी बिजनेस को सूट करने लायक अच्छी पर्सनालिटी थी। तभी से वहाँ का मुलाजिम था, जब से नए मैनेजमेंट ने टोकर टेक ओवर किया था। आई सी। और एक और बात मालूम तो हुई है, लेकिन पता नहीं वो आपके किसी काम की है या नहीं। ये तो मैं बात को सुनकर ही फैसला करूँगा। मकतूल ने वारदात से चार दिन पहले जब होटल में चेकिंग किया था तो उसे चौथी मंजिल का एक कमरा मिला था, लेकिन अगले ही दिन उसका कमरा चेंज कर दिया गया था। उसे एक मंजिल ऊपर 506 में पहुंचा दिया गया था। अब चेंज की क्या वजह थी वो नहीं मालूम। ऑक्यूपेंट को कोई शिकायत हुई होगी रूम से? हाँ, हो सकती है। अब मेरे लिए क्या हुक्म है? तुम वापस चले जाओ, इस तुम्हारे लिए अब वहाँ कुछ नहीं रखा। कुछ रखा होगा तो मैं देखूँगा। ठीक है। लाइन कट गई। तभी रेनू ने वहाँ कदम रखा। सुनील ने आशापूर्ण निगाहों से उसकी ओर देखा। सॉरी, कुछ पता नहीं चला। तीनों प्रीपेड नंबर निकले, इसलिए मेरी पुड़िया उन पर नहीं चली। कोई बात नहीं। Sorry again, never mind.